जय शिवशंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप मकर राशि वालों के लिए एक स्पेशल एपिसोड लेकर के आया हुआ हूँ। और ये एपिसोड है ग्रहों के युवराज, ग्रहों में युवराज बुध के राशि परिवर्तन के संदर्भ में। ग्रहों में युवराज बुध इस बार राशि परिवर्तन तो कर रहे हैं हमेशा की भांति, लेकिन इस बार महत्वपूर्ण ये है कि राहु की युति बन रही है बुध के साथ। तो मित्रों, ये विषय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो में आप सभी लोग बने रहिएगा, क्या परिणाम होगा आपके साथ इसे जानने के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। <clears throat> बुध कौन है मित्रों? बुध ग्रहों में युवराज हैं, देवताओं के दूत हैं। ये गणित, कॉमर्स, व्यापार, मेडिकल फील्ड, बहन, बुआ, इन सब के कारक माने जाते हैं। जिनकी कुंडली में बुध बलवान होते हैं वो तर्क वितर्क में अच्छे होते हैं, लेकिन जिनकी कुंडली में बुध कमज़ोर होते हैं उन्हें माइग्रेन की समस्या या मस्तिष्क संबंधित समस्या, दांतों की समस्या, ये सब समस्याएँ होने लगती हैं। बुध का कुंडली में बुध का एक बुध की एक और विशेषता है कि बुध जिस भी ग्रह के साथ बैठता है, मतलब बुध न्यूट्रल ग्रह होता है, बुध जिस भी ग्रह के साथ बैठता है वैसा ही प्रभाव देने लगता है। अगर ये क्रूर ग्रहों के साथ बैठेगा तो क्रूर क्रूर जो है कि प्रभाव देगा, अगर ये सौम्य ग्रहों के साथ बैठेगा तो सौम्य प्रभाव देगा। इसका अपना कोई फल नहीं होता, अगर ये अकेले रहे तब ये फल देता है अपना, किसी के साथ बैठ जाए तो उसी के अनुसार फल देता है। और इस बार तो बुध राहु के साथ बैठने जा रहा है, तो इस बार का फल तो आप गेस भी ये, ये कर सकते होंगे कि इस बार का फल कैसा होगा। तो आइए जानते हैं पहले बुध के राशि परिवर्तन के संदर्भ में। इस बार 7 मार्च 2024 को युवराज ग्रह बुध अपनी नीच राशि मीन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां पर कि वे 26 मार्च 2024 तक रहेंगे।
तो मीन राशि में प्रवेश होते ही राहु के साथ तो युति बनेगी ही, फिर आ, आगे जाकर कुछ ही दिनों में सूर्य के साथ भी युति बन जाएगी, फिर ग्रहण दोष भी बन जाएगा। तो ये स्थितियाँ थोड़ी सी विकट दिखाई दे रही हैं मित्रों, यहाँ पर थोड़ा संभल कर रहना होगा। अब आपकी राशि से तीसरे भाव में बुध का जो है कि बुध का प्रवेश हो रहा है। अब जानते हैं कि आपके साथ क्या-क्या घटना घटित होगी। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको काफ़ी एंजाइटी का अनुभव होगा, डिप्रेशन का अनुभव होगा, मानसिक चिंता, अवसाद, नींद न आना, ये सब समस्याएँ आपके साथ होंगी। दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश होगा। संतान पक्ष से भी आपको चिंता प्राप्त होगी। इस दौरान आपके शत्रु आप पर हावी हो सकते हैं, इसीलिए आपको सावधान रहना होगा। आपकी छवि, इमेज मार्केट में ख़राब हो सकती है, समाज में ख़राब हो सकती है। अतः बहुत सोच समझ करके वाणी पर नियंत्रण रख करके आपको बोलना होगा। घर के खर्चों में भी वृद्धि होगी और आमदनी में काफ़ी ये कमी हो जाएगी। विदेश जाने का सपना आपका अभी अधूरा रहेगा, विदेश जाने का स्वप्न भी न देखें। मल्टीनेशनल कंपनी में काम ये करने वालों का कुछ ठीक नहीं दिखाई दे रहा, कुछ बेहतर स्थिति नहीं दिखाई दे रही है। काम आपके हाथ से जा सकता है। भाग्य का पूरा साथ आपको नहीं मिलने वाला है इस गोचर में। पिता से मनमुटाव भी रहेगा। और दूसरी बात यह है कि राहु आपको बुध के साथ मिल करके दांतों के रोग, माइग्रेन, डिप्रेशन और हार्ट की प्रॉब्लम और पीठ से संबंधित प्रॉब्लम, ये सभी समस्याएँ आपको दे सकता है। तो इससे आपको बचने की ज़रूरत है। अब इससे आपको कैसे बचना है, राहु बुध के इस संयोग से आपकी कैसे रक्षा होगी, इसका मैं आपको उपाय बता देता हूँ। उपाय आप सुन लीजिए। सबसे पहली बात ये है कि आपको गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ करना शुरू कर देना है, ठीक है। किसी भी कीमत पर गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ नहीं छूटना चाहिए, रोज़ आपको इसका पाठ करना चाहिए। और राहु के लिए शिव चालीसा का पाठ, ठीक है। तो गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ और राहु के लिए शिव चालीसा का पाठ, इन दोनों कॉम्बिनेशन को मिलाकर अगर आप चलते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब बहुत से लोग मानते हैं कि एक बार पाठ कर लिया काम हो गया। अरे भैया, अधिकस्य जपम अधिकम फलम। आप जितनी बार, जितनी ज़्यादा बार पाठ करेंगे, जप करेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और उतना ही ज़्यादा आपके चारों ओर एक सुरक्षा कवच निर्मित होगा, जिससे कि उन ग्रहों से संबंधित नकारात्मक बाधा आपको छू नहीं सकेगी। जो लोग मंत्र जापक होते हैं या किसी स्त्रोत वगैरह का पाठ नियमित ये करते हैं, श्रद्धा से करते हैं, मन से करते हैं, वे बड़े बड़े संकटों को पार कर जाते हैं और कभी कभार भाग्य का लिखा हुआ भी उनके ऊपर पूरा असर नहीं कर पाता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि साधना कीजिए। साधना के बल से जो लोग साधना साधना किया करते हैं उनको वो बड़ी से बड़ी बाधाओं को पार कर जाते हैं, ग्रहों का कुप्रभाव भी उनको छू नहीं पाता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कुछ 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 बिगाड़ नहीं पाता, लेकिन ग्रहों मतलब ग्रहों का कुप्रभाव उनका पूरा पूरा कुछ बिगाड़ नहीं पाता है। इसीलिए मंत्र जापक बनिए, अपना कोई इष्ट चुनिए, उनका मंत्र प्रतिदिन कम से कम दस माला जाप कीजिए। और फिलहाल फ़िलहाल के लिए जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है वो शुभ नहीं है, तो उसके लिए गणेश अथर्व शीर्ष और शिव चालीसा का आप पाठ कीजिए, ठीक है। तो ये मेरी शुभकामना है कि आप जो है कि मज़े में रहें, मस्त रहें, खुश रहें, सुखी रहें और ये गोचर आपका अच्छे से निकल जाए। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलता हूँ मित्रों, जय शिव शंकर।